Welcome to AHMADI ACADEMY. आज हम पढ़ने वाले हैं ज्योमेट्री का एक्सरसाइज नंबर 5.1 का पहला सवाल। तो इससे पहले मैं आप लोग को करा चुका था, आप लोग को ये वीडियो देखने से पहले आप लोग को पहले मेरी पहली वीडियो जाके आप लोग को देखना पड़ेगा। उसके अंदर पूरी बेसिक बताया था मैं आप लोग को, फुल कॉन्सेप्ट के साथ डिटेल बताया था, ठीक है। अभी हम स्टार्ट करने वाले ज्योमेट्री। तो मेरा नाम ज़काउल्ला, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं ज्योमेट्री का 5.1 का पहला सवाल। स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा हम बेसिक देख लेते हैं। मैं आप लोग को बताया था डिस्टेंस फॉर्मूला, आप लोग को क्या बताया डिस्टेंस फॉर्मूला। डिस्टेंस फॉर्मूला क्या बताया था, डिस्टेंस ऑफ ए बी निकालना है तो क्या फॉर्मूला आया था, under root of X two minus X one का होल स्क्वायर, बीच में प्लस रहेगा और इधर क्या रहेगा Y two minus Y one का होल स्क्वायर। ये फॉर्मूला है, कौन सा फॉर्मूला है, ये डिस्टेंस फॉर्मूला है। समझ में आ रहा है ये कौन सा फॉर्मूला है, डिस्टेंस फॉर्मूला आप लोग को बता चुका था। जैसा जैसा मैं बता रहा हूँ एक पर्टिकुलर एक नोट्स बनाए गए और एकदम सिस्टमेटिक एक बुक्स रखे गए। समझ में आ रहा है, सिस्टमेटिक करो, एक एक क्वेश्चन मैं आप लोग को करा रहा हूँ, जैसा भी कुछ डाउट रहेगा आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं अभी टू पॉइंट, अ, फाइव पॉइंट वन का, ठीक है। अब इधर ध्यान दीजिए, पहला क्वेश्चन इसमें क्या दिया है, पहले क्वेश्चन का दूसरा सवाल, इधर दिया अपने को पॉइंट दिया हुआ है पी एंड क्यू का, इसका क्या निकालना है, डिस्टेंस निकालना है। क्वेश्चन पढ़ सकते हैं आप लोग, find the distance between each of the following pair of point. Pair मतलब दो पॉइंट, दो पॉइंट का अपने को क्या निकालना है, डिस्टेंस निकालना है। समझ में आ रहा है। सबसे पहले आप लोग को क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे लिखना पड़ेगा लेट। लेट लिखने से पहले यहाँ पे सॉल्यूशन भी लिख सकते हैं, ठीक है। लेट करना पड़ेगा अपने क्या पॉइंट पी, पी क्या है अपने पास माइनस फाइव कॉमा सेवन और क्यू क्या है अपने पास माइनस वन कॉमा थ्री। इसको क्या करेंगे, इक्विवेलेंट कर देंगे। ये क्या है मेरे पास X one comma Y one है और ये क्या है X two comma Y two है। क्लियर। सो एक्स वन की वैल्यू क्या है मेरे पास, ये एक्स वन की वैल्यू है। समझ में आ रहा है। कॉमा से पहले जो रहेगा यहाँ दिख रहा है, कॉमा से पहले इधर भी कॉमा, तो कॉमा से पहले यहाँ देखना है एक्स वन की वैल्यू क्या है माइनस पांच है और वाई वन की वैल्यू कितनी है सेवन है। एक्स टू की वैल्यू क्या होगी माइनस वन होगी और वाई टू की वैल्यू कितनी होगी थ्री होगी। ये जो मैं बना रहा हूँ आप लोग को एग्जाम में बनाना नहीं है, खाली आप लोग को समझने के लिए बना रहा हूँ, ठीक है। अब इधर क्या करेंगे, डिस्टेंस फाइंड करना है, तो क्या जो फाइंड करना है उसका फॉर्मूला, जो फाइंड करना है उसका फॉर्मूला अपने को लगाना रहेगा। तो क्या लगाएंगे, डिस्टेंस ऑफ पी क्यू, समझ में आया, डिस्टेंस ऑफ पी क्यू क्या होता है फॉर्मूला, बोलो तो X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर। ये फॉर्मूला आप लोग को पूरा लिखना पड़ेगा, ठीक है। इज इक्वल के नीचे इज इक्वल रहना चाहिए, आगे पीछे नहीं रहना चाहिए, इज इक्वल के नीचे इज इक्वल रहना चाहिए, बारीकी से ध्यान दीजिए। Under root of X two की वैल्यू दिख रही है, क्या है एक्स टू, एक्स टू कहां पर है, यहां पर। एक्स टू की वैल्यू कितनी है माइनस वन, माइनस वन लिख देंगे, माइनस यहाँ पे लिखेंगे। एक्स वन की वैल्यू कितनी है एक्स वन की वैल्यू माइनस फाइव है, तो माइनस फाइव ऐसा लिखे, जब भी दो साइन आ जाए तो उसको क्या कर देना है, ब्रैकेट में कर लेने का, और उसको क्या कर देना है, डबल ब्रैकेट कर देने का। समझ में आ रहा है, जब भी दो साइन आएगी तो प्लस का प्लस, और ये क्या हो जाएगा, वाई टू की वैल्यू कितनी है, वाई टू की वैल्यू कितनी है, थ्री है, माइनस वाई वन की वैल्यू कितनी है अपने पास, सेवन है। क्लियर है, सबकी वैल्यू पुट कर दिए। अब यहाँ पे देखो स्क्वायर था तो यहाँ पे भी स्क्वायर डाल देंगे, यहाँ पे भी स्क्वायर डाल देंगे, मैं स्क्वायर डालना भूल गया था। अब इधर ध्यान देखिए, पे अटेंशन, अब ये वैल्यू को यहाँ पे लिखिए is equal to under root of, under root of minus, minus one का माइनस वन लिखा, ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो इधर लिख दिया प्लस, ये फाइव का फाइव और इसका क्या है होल स्क्वायर, प्लस का प्लस, सात में से तीन गए तो कितना बचेगा, चार बचेगा। नेक्स्ट स्टेप में देखिए कि ये जो रूट दिखा है ये रूट यहाँ पे लगा देंगे प्यार से, रूट ऑफ इधर क्या दिख रहा है ब्रैकेट माइनस वन, ये माइनस माइनस क्या होता है प्लस होता है, तो इधर प्लस लगा दे, इधर क्या दिख रहा है फाइव दिख रहा है तो फाइव लिख देंगे, ये ब्रैकेट क्लोज, इसके ऊपर क्या है स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा देंगे, प्लस का प्लस, और ये क्या है सात में से तीन का, इसके आगे कुछ नहीं तो प्लस है, प्लस माइनस माइनस, तो सात में से तीन का तो कितना बचा चार बचा, कितना बचा चार बचा, लेकिन बड़े नंबर की साइन हमेशा लगाते हैं तो क्या हो जाएगा माइनस चार और इसका क्या हो जाएगा होल स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा ये क्या हो जाएगा under root of, under root of पाँच में से ये प्लस माइनस माइनस, पाँच में से एक गया तो कितना बचेगा चार बचेगा, ये क्या हो जाएगा फोर का स्क्वायर प्लस माइनस फोर का स्क्वायर, ये ऐसे एक, एक बार और लिख देता हूँ, ठीक है। अब इधर ध्यान देंगे, पे अटेंशन, अभी क्या है अंडर रूट ऑफ फोर का स्क्वायर कितना होता है सिक्सटीन प्लस माइनस फोर का स्क्वायर भी प्लस में आएगा, मैं बताया था इससे पहले वाले वीडियो में, समझ में आया, तो माइनस फोर का स्क्वायर क्या हो जाएगा प्लस सिक्सटीन, तो अभी क्या हो जाएगा नेक्स्ट स्टेप में सिक्स, ठीक है, सिक्सटीन प्लस सिक्सटीन कितना हो जाएगा थर्टी टू। अब थर्टी टू का स्क्वायर रूट तो होता नहीं है, अब स्क्वायर रूट कैसा निकालेंगे इधर ध्यान देंगे, पे अटेंशन, थर्टी टू को मैं ऐसा लिख सकता हूँ सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू, सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू, सिक्सटीन का स्क्वायर रूट कितना होता है फोर, और ये टू का, ये टू का स्क्वायर रूट नहीं होता तो ये क्या आ जाएगा टू, अपने को आंसर क्या मिल जाएगा इज इक्वल टू, ये क्या हो जाएगा distance of P Q. Last में आप लोग को आंसर लिखना है तो लिख भी सकते हैं the distance of point P and Q is four root two. एक चीज़ और बताना चाहता हूँ एकदम बारीकी सी चीज़ से, मेरा ये एक्सपीरियंस है कि बच्चे यहाँ पर ये स्टेप पे आके देखो गलती करते हैं, ये स्टेप पे आके क्या करते हैं गलती करते हैं, जिसको थोड़ा रफ कर रहा हूँ इधर ध्यान देंगे, कुछ चीज़ मैं बताना चाहता हूँ, पे अटेंशन, बारीकी से ये, ये पॉइंट को ध्यान देंगे। जब भी रूट रहे, क्या रहे, जब भी रूट रहे, क्या था सिक्सटीन प्लस सिक्सटीन, अगर इधर प्लस की साइन है दो, सर स्क्वायर रूट तो फोर, सॉरी सिक्सटीन का भी है फोर का भी है, तो अपन क्या कर रहे हैं स्क्वायर रूट डायरेक्ट नहीं निकाल सकते, जब मल्टीप्लीकेशन रहेगा तो ही निकाल सकते, क्या बोल रहे हैं याद रखना। अभी ये ऐसा नहीं लिख सकते अपन, सिक्सटीन का स्क्वायर रूट फोर होता है प्लस सिक्सटीन का स्क्वायर रूट फोर होता है, फोर और फोर एट, ये स्टेप्स रॉन्ग है, हाँ ऐसा नहीं कर सकते अपन, पहला ऐड करना है then बाद में स्क्वायर रूट निकालना है। बच्चे लोग कहाँ कहीं कितने बार ऐसा भी करते हैं कि पहले स्क्वायर रूट निकाल लेते बाद में ऐड करते, ठीक है। अब देखते हैं आगे वाला क्वेश्चन।
अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 5.1 का पहले का छठा क्वेश्चन, उसमें एक ही जैसा टाइप है, आप लोग करना, जो नहीं आएगा कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, ठीक है। मुझे ये आखिरी क्वेश्चन है, थोड़ा टफ है, फ्रैक्शन वाला है, हमें इसको सॉल्व करना है। तो स्टार्ट करते हैं, सेम प्रोसीजर। यहाँ पे क्या लिखना है, सॉल्यूशन लिखना है। लेट करेंगे, क्या लेट करेंगे, W is W minus seven upon two comma four, और इधर क्या पॉइंट क्या दिया हुआ है, एक्स। सेम डिस्टेंस फाइंड करना अपने को इलेवन कॉमा फोर, और इधर क्या लगाएंगे, इक्विवेलेंट टू इक्विवेलेंट टू, ठीक है। सबसे पहली चीज़ यहाँ पे क्या पानेंगे, इसको x one comma y one और इसको क्या बोलेंगे x two comma y two. अब मैं इसके अंदर शो अप नहीं करूँगा, ठीक है, डायरेक्ट डायरेक्ट करते हैं। अपने को क्या डिस्टेंस फॉर्मूला लगाना है, तो क्या d is equal to W x is equal to under root of under root of x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ठीक है। ये डिस्टेंस फॉर्मूला है। अब इधर अपन को अप्लाई करना है, कुछ करना नहीं, खाली वैल्यू पुटअप करना है, ठीक है। एक्स टू की वैल्यू कहाँ है, यहाँ पर एक्स टू की वैल्यू कितनी है, इलेवन है, तो क्या जाएगा इलेवन माइनस एक्स वन की वैल्यू कितनी है, माइनस सेवन बाय टू, समझ में आ रहा है कितनी है, सेवन बाय टू। अब डबल आएगा साइन, तो क्या लगाएंगे, ब्रैकेट लगाएंगे, समझ में आ रहा है। ब्रैकेट लगाने के ऊपर ये क्या है, इसके ऊपर स्क्वायर है, तो यहाँ पे आ जाएगा स्क्वायर, ये क्या हो जाएगा प्लस, और ये वाई टू की वैल्यू कितनी है, फोर है, तो फोर लिखेंगे, माइनस का माइनस, वाई वन की वैल्यू कितनी है मेरे पास, फोर है। क्लियर। अच्छा, इतना होने के बाद नेक्स्ट स्टेप में आगे बढ़ते हैं। Under root of, under root of, अब ये इलेवन का इलेवन लिखा, ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ये हो जाएगा सेवन बाय टू का होल स्क्वायर, प्लस का प्लस, फोर में से फोर गए तो कितना बचा, यहाँ पे स्क्वायर लगाना भूल गया मैंने, फोर में से फोर गए तो क्या हो जाएगा जीरो, जीरो का स्क्वायर जीरो ही होता है। अब इसको अपने को सॉल्व करना है, ठीक है। अब इधर ध्यान दीजिए, पे अटेंशन। अब इधर ध्यान दीजिए, इसको सॉल्व कैसे करते हैं, इसके दो तरीके, कितने तरीके, दो तरीके। दोनों तरीका मैं आप लोगों को पहले इसको सॉल्व करके बताता हूँ, शॉर्ट तरीका भी और इसको थोड़ा लॉन्ग तरीका भी। इधर ध्यान दीजिए, अब ये क्या है इलेवन, पहले इधर ध्यान दीजिए, eleven plus seven by two, कितने लोग इसको इस तरीके से सॉल्व करते हैं, इसके नीचे कुछ भी नहीं तो कितना है, वन है, कोई भी नंबर के नीचे कुछ भी नहीं तो रहता है कितना, वन रहता है। समझ में आया? इसको क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करते हैं, ये फ्रैक्शन है, ये भी फ्रैक्शन है, जब भी दो फ्रैक्शन के बिटवीन में प्लस की साइन रहे तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन किया जाता है। क्या किया जाता है, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, यानी कि इसको क्या करेंगे, इससे इससे मल्टीप्लाई करेंगे, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू, प्लस है तो प्लस लिखेंगे, सेवन वन ज़ा सेवन डिवाइडेड बाय टू वन ज़ा टू। अभी कितना हो जाएगा बोलो तो, ट्वेंटी टू प्लस सेवन कितना हो जाएगा, twenty nine divided by two. Clear है ये पॉइंट? अब इसको क्या, ये हो गया उसका आंसर। एक तो ये मेथड हो गया। दूसरा तरीका कैसा है, इधर ध्यान देखिए, दूसरा मेथड, अभी ये इसको अपने को सॉल्व करना है शॉर्टकट तरीका। 11 प्लस सेवन बाई टू है तो इसको ऐसे लिखेंगे। डायरेक्ट कैसे इसको सॉल्व करते पहले इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है। स्टेप वन क्या है? स्टेप वन इन दोनों को मल्टीप्लाई करो। इलेवन टू ज़ा twenty two twenty two plus seven कितना हो जाएगा? ट्वेंटी नाइन। डायरेक्ट आंसर आएगा ट्वेंटी नाइन और ये टू डिवाइड में हंड्रेड परसेंट रहेगा। जो भी इधर रहेगा वो यहाँ पे लिखना है। क्लियर है? तो अपन डायरेक्ट लिखेंगे। हाँ अभी ये मैं दोनों मेथड बता चुका हूँ, अब इसको अपन सॉल्व करते हैं। अभी क्या जाएगा? Under root of same method, eleven two ज़ा ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू और सेवन कितना हो जाएगा? ट्वेंटी नाइन, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी नाइन डिवाइडेड बाय टू और ये प्लस का प्लस जीरो का स्क्वायर क्या होता है? जीरो ही होता है। अब इसको छोड़ देंगे, इसके ऊपर स्क्वायर था तो इसके ऊपर क्या आ जाएगा? स्क्वायर आ जाएगा। क्लियर है ये पॉइंट? अच्छा, जब भी एक बात याद रखना, स्क्वायर के ऊपर रूट हो या रूट के ऊपर स्क्वायर हो तो दोनों क्या होते हैं? कैंसिल होते हैं। क्लियर है पॉइंट? तो क्या हो जाएगा? ये और ये स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या अपने पास? Twenty nine divided by two. ये अपने को क्या निकल गया? डिस्टेंस निकल गया। डिस्टेंस ऑफ कौन सा पॉइंट था? डब्ल्यू एक्स। तो इधर क्या लिख दिया? डब्ल्यू एक्स। ये अपने को क्या निकल गया? डिस्टेंस निकल गया। तो लास्ट में आंसर लिखते हैं distance between W X is twenty nine by two. ठीक है, चैनल से जुड़े रहिए AHMADI ACADEMY से, वो Farooque sir का चैनल है, मेरा भी चैनल चलता है sanjaryacademy, आप लोग उस पर सब्सक्राइब करो, लाइक करो और Farooque sir के भी चैनल पे लाइक शेयर सब्सक्राइब करो। ठीक है, उस पर भी आप लोग को Farooque sir का लेक्चर मिल जाएगा और इस पर भी मेरा लेक्चर मिल जाएगा। ठीक है, आज के लिए इतना काफ़ी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई टेक्निक नई ट्रिक के साथ। ऐसा ट्रिक बताने वाला हूँ जो आप लोग को हंड्रेड परसेंट एग्जाम में आने वाला, वो टिप्स ऐसी टिप्स है कि आप लोग को एकदम अलग ही कर देगी। ठीक है, आज के लिए इतना काफ़ी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।